दोस्तों नमस्कार, अगर आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के एप्लीकेशन में लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं उसका रीज़न ये है आपके फ़ोन में ओटीपी आ रहा है लेकिन यहाँ पे ऑटोमेटिक ओटीपी फिल नहीं हो पा रहा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। नहीं नीचे में keyboard आ रहा है ओटीपी वाला, ताकि आप मैनुअली यहाँ पे इंटर करके ओटीपी फिल कर सकें। तो आखिर क्या प्रॉब्लम हुआ है आपके फ़ोन में और या मेरे फ़ोन में कैसे मैंने इसको ठीक किया, वही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा, तभी आप इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ भी आपका रीज़न हो सकता है, ओटीपी ऑटोमेटिक फिल नहीं हो रहा है और यहाँ पे keyboard आपका शो नहीं हो पा रहा है। तो इनमें से कोई भी अगर आपका रीज़न है तो इस वीडियो को कंप्लीट प्रोसेस देखते रहिए। मैं आपको ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिनसे आप यह प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। हालांकि मेरे फ़ोन में भी यह प्रॉब्लम आ रहा था लेकिन मैंने ठीक कर दिया, वही मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ। दोस्तों जब भी आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के एप्लीकेशन में लॉगिन करने जा रहे हैं, इस बात को ज़रूर आप ध्यान रखिए, जिस भी मोबाइल में आप इस्तेमाल करना चाहते हैं इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का एप्लीकेशन, उस मोबाइल में आपका रजिस्टर नंबर लगा होना चाहिए और यहाँ पे अनलिमिटेड पैक से रिचार्ज होना चाहिए। ऐसा रिचार्ज रखिए जो कि आप किसी को मैसेज भेज सकते हैं, वो वाला रिचार्ज आप रखेंगे तो यहाँ पे शायद आपका कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो इस बात का ज़रूर आप ध्यान रखेंगे। बाकी बात चलिए, कुछ आपको सेटिंग करना पड़ेगा, तो आप भी अपना सेटिंग ओपन कर लीजिए। और सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पे आप सर्च भी कर सकते हैं, ऐप्स नाम का एक पेज आपको यहाँ पे खुलेगा सेटिंग में। नहीं तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कौन सा ऑप्शन है। तो सेटिंग जैसे ओपन करेंगे, इस पेज को ऊपर करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ऐप्स एंड परमिशन वाला ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, या नहीं तो डायरेक्ट आप सर्च भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऐप मैनेजर वाला एक ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं लोडिंग ले रहा है। तो जो भी आपके फ़ोन में एप्लीकेशन होगा, ऐप्स होगा इंस्टॉल, वो यहाँ पे दिखेगा। तो इस पेज को थोड़ा सा आप ऊपर करना है, तो यहाँ पे गूगल प्ले सर्विस का नाम का एक एप्लीकेशन आपको ढूंढना है। तो चलिए यहाँ पे देख सकते हैं मैं ढूंढ लिया। तो यहाँ पे गूगल प्ले सर्विस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको थ्री लाइन भी दिखेगा। अगर थ्री लाइन दिखता है तो यहाँ पे क्लिक करके ये अनइंस्टॉल अपडेट आ जाएगा। तो मेरे में थ्री लाइन नहीं है, इसीलिए यहाँ पे डायरेक्ट ही आ रहा है अनइंस्टॉल अपडेट। तो यहाँ पे देख सकते हैं अनइंस्टॉल अपडेट पे आपको क्लिक कर देना है और ओके वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए फिर से ओके कर देते हैं। ये देखिए जो भी आपका अपडेट हुआ होगा वो यहाँ पे अनइंस्टॉल हो जाएगा। ये होने के बाद आप क्या करेंगे, डायरेक्ट आप अपना जो है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के एप्लीकेशन में आ जाएंगे। तो चलिए हम यहाँ पे इसको ओपन कर लेते हैं, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक। तो यहाँ पे जो भी आपको परमिशन मांगा जाता है वो परमिशन आप अलाउ कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको लोकेशन का परमिशन मांगा जा रहा है, तो यहाँ पे आप अलाउ कर देंगे।
अलाउ करने के बाद लॉगिन नाउ पे आप क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद अकाउंट नंबर यहाँ पे इंटर करेंगे, कस्टमर आईडी इंटर करेंगे, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आप इंटर कर देंगे, अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर इंटर कर देंगे। तो सभी जानकारी इंटर करने के बाद रजिस्टर वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको सेट एमपिन करना है। तो चलिए हम यहाँ पे कोई भी सेट एमपिन कर देते हैं 4 डिजिट का। तो ऐसा करने के बाद यहाँ पे सेट एमपिन पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे सिक्योरिटी का यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे आप दे देंगे। तो चलिए हम यहाँ पे फटाफट यहाँ पे दे देते हैं। तो आप भी इसी तरीके से दे सकते हैं। अगर आपको क्या इसमें इंटर करना है उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया, जाके आप देख सकते हैं। उसके बाद सबमिट वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे और ऐसा करने के बाद यह परमिशन फ़ोन कॉल्स का आप ज़रूर अलाउ कीजिएगा, तभी आपका यहाँ पे OTP आ पाएगा आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे। तो चलिए अलाउ वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं OTP ऑटोमेटिक यहाँ पे फिल हो चुका है। तो चलिए हम यहाँ पे आपको मैसेज भी दिखाते हैं एक बार। Login India post payment bank का यहाँ पे लॉगिन हो चुका है। चलिए मैं आपको मैसेज भी दिखाता हूँ। तो यहाँ तो यहाँ पे देख सकते हैं IPPB, तो यहाँ पे देख सकते हैं यही यहाँ पे OTP आ चुका है। अगर आपको OTP नहीं आ रहा है तो यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पे आप सर्च कर देंगे गूगल मैसेज। तो ये यहाँ पे मैसेज आप अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेंगे। जो भी आपके फ़ोन में मैसेज वाला एप्लीकेशन होगा उसको अनइंस्टॉल करके इसको आप इंस्टॉल कर लेंगे, तो इसमें भी आपका मैसेज आ सकता है। फिर भी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं एक आपको टोल फ्री नंबर मिलेगा इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का, ये वाला नंबर one five five two double nine, इस पर आपको एक बार संपर्क कर लेना है। और यहाँ पे आपको एक ईमेल आईडी मिलेगा, इस ईमेल आईडी पे भी आपको एक बार संपर्क कर लेना है। ईमेल आईडी क्या है, contact at the rate I P P B online dot in, इस पे आपको संपर्क कर लेना है। तो संपर्क कैसे करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे जीमेल ओपन कर लेंगे और जीमेल ओपन करने के बाद यहाँ पे कंपास वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का जो ईमेल आईडी है वो यहाँ पे इंटर कर देंगे, जो भी वीडियो में आपको मिला है। सब्जेक्ट में लिख देंगे OTP problem. यहाँ लिखने के बाद यहाँ पे आप नाम लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे आप मोबाइल नंबर लिख देंगे। तो चलिए हम यहाँ पे मोबाइल नंबर लिख देते हैं। उसके बाद यहाँ पे सिम ऑपरेटर आप लिख देंगे। तो सिम ऑपरेटर लिखने के बाद ये सब नाम, इसके आगे नाम लिखेंगे, सिम ऑपरेटर यहाँ पे लिख देंगे कौन सी कंपनी का सिम है। उसके बाद यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेना है जो आपको प्रॉब्लम आ रहा है, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है इस वाले फाइल पे, और यहाँ पे अटैच फाइल पे आपको क्लिक कर देना है। और ऐसा करने के बाद फाइल दिखेगा, तो यहाँ पे जो भी आप स्क्रीनशॉट लिए हैं उस पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, ये यहाँ पे आपका फाइल आ जाएगा। यहाँ पे सेंड कर देना है ईमेल।
तो यहाँ पे 24 से 48 घंटे में आपको मैसेज आ जाएगा कि कैसे आपको क्या करना है, किस तरह से आपको लॉगिन करना है। तो मैं आपको इस वीडियो में तीन से चार तरीका बताया हूँ, अगर उनमें से कोई भी आप फॉलो करेंगे तो 100% आपका इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में आप लॉगिन कर पाएंगे।
जो भी आपके पास इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का एप्लीकेशन है उसको एक बार अनइंस्टॉल कर दीजिए, उसके बाद दोबारा आप प्ले स्टोर पे जाइए, इंस्टॉल कीजिए, उसके बाद यह प्रक्रिया कीजिए, आपका हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।